Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 5th of March 2024. तो गाइस आज है तारीख 5 मार्च 2024 और है फ्राइडे। देखेंगे आज के The Hindu कंप्लीट Newspaper को। कंप्लीट Newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आपको इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम, देन उसके बाद जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav Education UPSC. As you can see guys, आपको ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। यहाँ से आप डेली बेसिस पे इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर पाओगे। नाउ हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी को मैप में जाकर देखना है ताइवान को कहाँ पर है एग्जैक्टली लोकेटेड। इसको अच्छे से मैप में देखना, देन उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि UPSC प्रीवियस ईयर साल 2015 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पे हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या बोलता है दोस्तों, यहाँ पर तीन अलग अलग ग्रुप्स के नाम दिए गए हैं। जैसे पहला है एशिया पैसिफिक इकोनॉमिक कॉपरेशन, दूसरा है association of South East Asian Nations और तीसरा है ईस्ट एशिया समिट। तो आपसे पूछा गया है इन तीनों ग्रुप्स में से भारत किसका मेंबर है। Option number A one and two only, B three only, C one two and three या फिर डी इसमें से किसी का भी मेंबर नहीं है इंडिया। तो इसका सही आंसर सभी को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। एटलीस्ट सभी को इसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसे मैं आप लोगों से डेली बेसिस पे बोलता हूँ। बाय द वे इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैंने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है, वहाँ से भी आप इसको चेकआउट कर सकते हो। और अगर वहाँ पर आंसर नहीं मिलता है तो भी कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वीडियो के लास्ट में इसके करेक्ट आंसर का डिस्कशन हम लोग करेंगे। तो चलो शुभारंभ करते हैं और चलते हैं सबसे पहले थंबनेल वाले इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। तो दोस्तों आज के The Hindu Newspaper में दो तीन आर्टिकल ऐसे हैं जो एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। तो उन आर्टिकल को लेकर उसका प्रॉपर बैकग्राउंड डेटा, नोट्स, हर एक चीज़ मैं प्रोवाइड करवाऊंगा। बस खाली कंसंट्रेशन के साथ में चीज़ों को सुनते हुए चलना। पॉसिबिलिटीज़ है कि इन टॉपिक से बहुत क्वेश्चंस मिले आपको। जैसे पहला टॉपिक ये हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। हमारे न्यूज़पेपर में मेंशन किया गया है कि हमारे प्रेसिडेंट राष्ट्रपति ने भारत का पहला home grown CAR T cell therapy को लॉन्च कर दिया है कैंसर के ट्रीटमेंट के लिए। और ध्यान रखिएगा, ये भारत का खुद का बनाया हुआ एक थेरेपी है और बोला जा रहा है कि ये एक नई आशा है स्पेशली कैंसर वाले पेशेंट्स के लिए। अब ये थेरेपी क्या है, कैसे काम करेगी, ये सब कुछ आपको मैं डिटेल्स में बताऊंगा। लेकिन एक बात ध्यान रखिएगा, इस थेरेपी को डेवलप किया गया है IIT Bombay and Tata Memorial Centre के माध्यम से। ये एक प्रकार की जीन बेस्ड थेरेपी होने वाली है जिससे अलग अलग प्रकार के जो कैंसर के पेशेंट्स हैं इनको ठीक किया जा सकेगा। चलिए अब मेन मुद्दे पर आते हैं। पहले ये जानते हैं ये कैंसर होता क्या है। अब दोस्ती आपको पता होगा जो हमारी बॉडी है वो सेल से बनी हुई है, बहुत सारी कोशिकाओं से बनी हुई है। अब होता यह है कि कई बार जब सेल्स ग्रो हो रहे होते हैं ना, तो उसमें एक एबनॉर्मल ग्रोथ देखने को मिलती है। एबनॉर्मल ग्रोथ, ध्यान से इस वर्ड को सुन लीजिएगा। जब एबनॉर्मल ग्रोथ होगी तो उस जगह पर बॉडी पार्ट थोड़ा सा ज़्यादा ग्रो करेगा, गांठ वगैरह बन जाएगी, ट्यूमर बन जाएगा, फिर धीरे धीरे वहाँ पे वो कैंसर में डेवलप हो जाएगा।
अब दोस्तों उसी कैंसर को ठीक करने के लिए अलग अलग थेरेपीज ऑलरेडी अवेलेबल हैं, लेकिन अगर आप दूसरी थेरेपी देखोगे, जैसे आपने कीमोथेरेपी का नाम तो ज़रूर से सुना होगा या इम्यूनोथेरेपी सुना होगा। इन थेरेपीज के अंदर में दोस्तों दवाइयों का इस्तेमाल किया जाता है कैंसर के पेशेंट को ठीक करने के लिए। ठीक है, तो कहोगे दवाई नहीं तो क्या यूज़ करेंगे, सही तो है दवाई का इस्तेमाल करेंगे। तो क्या कार्टी सेल थेरेपी में दवाई का इस्तेमाल नहीं करने वाले? नहीं। कार्टी सेल थेरेपी के अंदर अगर आप देखोगे दोस्तों तो यहाँ पर हम उस मरीज का खुद का जो सेल है, जो कोशिकाएं हैं, उसका यूज़ करेंगे, उसके सेल्स को मॉडिफाई करेंगे, जिससे कि यहाँ पर उसके बॉडी में जो टी सेल्स प्रेजेंट है वो ज़्यादा एक्टिवेट हो और सीधा वो ट्यूमर वाले सेल्स को जो आगे कैंसर बनेंगे उसको यहाँ पे टारगेट करके ख़त्म कर दे। कहोगे नहीं समझ में आया या थोड़ा थोड़ा समझ में आया? थोड़ा सा रुको, अभी आगे डिटेल से समझेंगे, अभी बस खाली मैं आपको ओवरव्यू दे रहा हूँ। अब पहले बात ये करते हैं, ये जो कार्टी सेल थेरेपी है दोस्तों, इसको ऑलरेडी कई सारी अलग अलग प्रकार की बीमारियों के लिए अप्रूव किया जा चुका है, जैसे ल्यूकेमियास के लिए, उसके अलावा लिम्फोमास के लिए, है ना। अब प्रोसीजर जानते हैं कि सर ये कार्टी सेल थेरेपी स्पेशली यहाँ पर कैंसर के पेशेंट को कैसे ठीक करेगी। चलिए नंबर वन स्टेप, पहले स्टेप में क्या होगा, वो पेशेंट जिसको यहाँ पर कैंसर है उसके बॉडी से ब्लड निकाला जाएगा, और ब्लड निकाला इसलिए जा रहा है ताकि उसके खून में से हम टी सेल्स को निकाल सकें। ये टी सेल्स हमें चाहिए जैसे तैसे। अब चलो हमने उसके ब्लड ले लिया और ब्लड में से टी सेल्स निकाल लिए। अब टी सेल निकालने के बाद में दोस्तों उस सेल में हम क्या करेंगे, एक जीन ऐड कर देंगे जिसका नाम है C A R, very very important. तो एक स्पेशल रिसेप्टर, स्पेशल जीन जिसका नाम है C A R chimeric antigen receptor, इसको ऐड कर दिया जाएगा। जैसे हमने इस सी ए आर को ऐड कर दिया, इससे हमको क्या मिलेगा, कार टी सेल। समझ गए, इसलिए यहाँ पर ये जो वर्ड है कार, ये लगाया जा रहा है। अब चलो ये कार टी सेल मिल गया, अब क्या करेंगे, अब इसी कार टी सेल को मिलियंस ऑफ मिलियंस में ग्रो करेंगे और ग्रो करने के बाद में इस सेल को ले जाकर वो कैंसर के पेशेंट में इन्फ्यूज कर देंगे, उसके अंदर यहाँ पर वापस से इस सेल को पहुंचा देंगे। अब ये कार टी सेल जैसे उसके बॉडी में जाएगा, तुरंत जो कैंसर वाले अलग अलग सेल्स है, एबनॉर्मल सेल्स, उनको पकड़कर मार देगा। यही एक सिंपल सा प्रोसेस है कार्टी सेल थेरेपी का। आई होप आपको बहुत ही सरलता से ये समझ में आ चुका होगा। चलिए अब बात करते हैं इस पूरे थेरेपी के इंपॉर्टेंस की। तो इसका इंपॉर्टेंस यह है कि डायरेक्टली पेशेंट का जो इम्यून सिस्टम है उसको ये एकदम से ऐसा स्पाइक करेगा कि वो मरीज आराम से कैंसर से लड़ पाएगा, और इस वजह से इस पर्टिकुलर थेरेपी को लिविंग ड्रग के नाम से भी नाम दिया गया है। अब बात है इसमें चैलेंजेस की कि इसमें प्रॉब्लम्स क्या हो सकती हैं। सबसे पहली समस्या इस थेरेपी में है वो है प्रेपरेशन। बहुत ज़्यादा आसान नहीं है ये प्रोसेस। कार्टी सेल थेरेपी को प्रिपेयर करना अपने आप में काफ़ी मुश्किल है।
और जो पहला क्लिनिकल ट्रायल दोस्तों हुआ था वो आज से 10 साल पहले हुआ था, मतलब क्लिनिकल ट्रायल 10 साल पहले हुआ था। फिर धीरे धीरे करके इस पे इतनी टेस्टिंग की गई, काम की गई, नाउ फाइनली जाकर अब यहाँ पर इंडिया ने इंडिजीनियसली खुद से यहाँ पर इसको डेवलप कर लिया था 2021 में। नाउ फाइनली अब जाकर जो हमारे सामने न्यूज़ आ रही है कि इंडिया ने अब लॉन्च कर दिया है भारत का पहला खुद का बनाया हुआ CAR T cell therapy for the cancer patients. ठीक है, तो चैलेंजेस क्या है वो मैंने आपको बताया। दूसरा जो सबसे बड़ी चुनौती है इस थेरेपी में वो है साइड इफेक्ट्स। जी बिल्कुल, साइड इफेक्ट्स होने के चांसेस भी हैं। और बोला यह जा रहा है जब हम इस थेरेपी का इस्तेमाल करते हैं दूसरी बीमारी को ठीक करने के लिए, जैसे मैंने बोला ल्यूकेमियाज, लिम्फोमस, इन जैसी बीमारियों को भी ठीक किया जाता है, तो इस बीमारी को ठीक करने के लिए इस थेरेपी की एफिशिएंसी बढ़िया है, 90% से ज़्यादा है। लेकिन जब दूसरे प्रकार को कैंसर की ठीक करने की बात आती है तो उसकी एफिशिएंसी, काम करने का जो तरीका है, कैपेबिलिटीज़ हैं इस थेरेपी की कम हो जाती हैं। प्लस इसमें साइड इफेक्ट के भी चांसेस हैं। साइड इफेक्ट बेसिकली यहाँ पर क्या हो सकता है, बॉडी के अंदर में साइटोकाइन रिलीज सिंड्रोम हो सकता है, जिसकी वजह से दोस्तों यहाँ पर इम्यून सिस्टम का एक्टिवेशन कुछ ज़्यादा हो सकता है, कोलेटरल डैमेजेस हो सकती हैं बॉडी में, बॉडी के जो नॉर्मल सेल्स हैं हमारी वो भी ख़त्म हो सकती हैं। ये थेरेपी किस लिए है? कैंसर के सेल्स को ख़त्म करने के लिए, लेकिन इससे नॉर्मल सेल्स के ऊपर भी असर पड़ सकता है। दूसरा जो साइड इफेक्ट है वो है न्यूरोलॉजिकल सिम्टम्स। कई बार इस दवा से क्या होगा, इस थेरेपी से स्पेशली इंसान का ब्रेन सीजर हो सकता है, बोलने में तकलीफ हो सकती है, दिमाग में कंफ्यूजन्स बहुत क्रिएट हो सकते हैं। अब इन दोनों चैलेंज को साइड में करें तो एक और सबसे बड़ा चैलेंज आता है अफोर्डेबिलिटी। वैसे कैंसर के पेशेंट के लिए एक नई होप तो है ये, लेकिन दोस्तों इसको अफोर्ड कर पाना अपने आप में मुश्किल है। कॉस्ट ज़्यादा है इसकी, और कॉस्ट ज़्यादा होने की वजह से कई सारे लोग ऐसे होंगे जो इसको लेकर इलाज नहीं करवा पाएंगे। ठीक है, अब जैसे हमने इस पूरे आर्टिकल में टी सेल्स टी सेल्स बार बार इसका डिस्कशन किया, क्योंकि इस पूरे थेरेपी का नाम ही कार टी सेल है, तो जानना हमारे लिए ज़रूरी है कि ये टी सेल्स एग्जैक्टली हैं क्या। अब दोस्तों जब बात करते हैं हमारे बॉडी में ब्लड सेल्स की, तो तीन प्रकार के ब्लड सेल्स आपको नजर आएंगे। एक होता है RBC, that is red blood cell, दूसरा यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा डब्ल्यूबीसी यानी व्हाइट ब्लड सेल, और तीसरा है प्लेटलेट्स। ठीक है, तो ये तीन प्रकार के ब्लड सेल्स आपको नजर आएंगे। अब इसमें से कहोगे ये मैं क्यों बता रहा हूँ आपको, मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ ताकि आप ध्यान रखो, ये जो तीन ब्लड सेल्स हैं इसी में से अगर आप देखोगे तो टी सेल भी आता है। मतलब टी सेल ना, इसको हम टी लिम्फोसाइट्स के नाम से जानते हैं। टी लिम्फोसाइट एक प्रकार का व्हाइट ब्लड सेल ही है, व्हाइट ब्लड सेल जिसका मेन काम होता है हमारे बॉडी में इम्यून रिस्पॉन्स को लेकर। ये टी सेल्स अगर आप देखोगे दोस्तों तो इसका मेन काम यह है कि अगर बॉडी में कोई वायरस, बैक्टीरिया या दूसरे एबनॉर्मल सेल्स या कैंसर सेल्स पहुंचते हैं तो उनको पहचान कर उनको ख़त्म करना।
और टी सेल्स भी दो प्रकार के होते हैं, एक होता है हेल्पर टी सेल और दूसरा होता है साइटोटॉक्सिक टी सेल, इसको भी ध्यान में रख सकते हैं आप, ठीक है। तो ये कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन है, यहाँ पर मैंने दोनों कंबाइन करके आपको बता दिया है। एग्जाम के लिए सुपर इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। ना आगे बढ़ने से पहले एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, अगर आप लोग हमारे पेड ग्रुप्स को ज्वाइन करना चाहते हो तो आपके पास में बढ़िया मौका है इसको ज्वाइन करने का। यहाँ पर आपको डेली बेसिस पे करंट नोट्स के पीडीएफ वगैरह प्रोवाइड करवाए जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जैसा आप ये देख पाओगे हमने आर्टिकल डिस्कस किया, इस आर्टिकल में इतनी इन्फॉर्मेशन नहीं मिलेगी आपको, इस आर्टिकल के पीछे का बैकग्राउंड डेटा ये सारा चीज़ें जो दोस्तों आपको सामने प्रोवाइड करवाया गया है, प्रॉपर नोट्स, और यही सारी चीज़ें आपको पीडीएफ में कंपाइल करके दी जाती हैं। एक ऐसा पीडीएफ जिसका प्रिंट आउट वगैरह आप निकलवा सकते हो, एक ऐसा पीडीएफ जो हिंदी इंग्लिश दोनों भाषाओं में अवेलेबल है। प्लस ये ग्रुप ऐसा है दोस्तों, यहाँ पे सारे कंटेंट आपका सिक्योर देखने को मिलेगा, यानी पीडीएफ इकट्ठे कर रहे हो, कैसे कलेक्शन हो रहा है, कोई सीक्वेंस नहीं है, ऐसी कई सारी प्रॉब्लम से गुजरना पड़ता है। बट इस ग्रुप को ज्वाइन करने का सबसे मेन फ़ायदा यही है कि सारी पीडीएफ डेट वाइज पड़ी हुई हैं, किसी भी तारीख का पीडीएफ उठाओ, डाउनलोड करो, पढ़ो, डिलीट कर दो, वापस डाउनलोड करने के ऑप्शंस भी हैं, अनलिमिटेड ऑप्शंस आपके पास में अवेलेबल हैं। और ग्रुप को ज्वाइन करने का जो फी पेमेंट है वो भी बहुत मिनिमम है, just for the four nine for the life time access, यानी केवल चार सौ निन्यानवे में आप लाइफ टाइम का एक्सेस ले सकते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट, जब तक आपका सिलेक्शन ना हो जाए, आप ऐसा कह लो, तब तक आप इतने अमाउंट में ग्रुप को ज्वाइन करके रख पाओगे। गारंटी है कुछ दिनों बाद आपका अमाउंट रिकवर हो जाएगा, लेकिन बेनिफिट्स आपको फिर भी आगे मिलते रहेंगे। ग्रुप को ज्वाइन करने के लिए क्या करना है, व्हाट्सएप पर जाना, यहाँ पर आपको एक नंबर दिया गया है eight five three four eight seven double three six eight, इस नंबर पर मैसेज कर देना कि हाँ I want to join this group. आपको वहाँ पर रिप्लाई मिलेगा, पेमेंट का प्रोसेस दिया जाएगा और पेमेंट के प्रोसेस से ज़्यादा इंपॉर्टेंट डेमो वीडियो का लिंक भी दिया जाएगा। आप पूरे डेमो वीडियो को चेक कर लीजिएगा कि मुझे किस तरीके से फ़ायदे होंगे। अपने आप को सेटिस्फाई करने के बाद में जाकर ये इन्वेस्टमेंट आप कर सकते हैं, ठीक है। बाकी दोस्तों मेक श्योर क्या करो यार, वीडियो पे जो लाइक का बटन है उसको प्रेस कर दिया करो। पाँच हज़ार लाइक्स का टारगेट है जिसको आप पूरा कर सकते हैं। आज वीडियो थोड़ा सा लेट हो गया, माफ़ी चाहूँगा यार, कभी कभी इशूज़ हो जाते हैं यार, है ना, लाइफ है कभी कभी थोड़ा बहुत दिक्कत ऊपर नीचे हो जाता है। तो वैसा भी रेगुलर आपको पता है, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, तो लगातार चार पाँच दिन से मॉर्निंग में पाँच से छः के बीच में आ रहा था, आज थोड़ा सा डिले हो गया है, मैनेज कर लेना प्लीज़ इसे। Next article again very very important, इस पर भी अगर मार्क वगैरह लगाना चाहो तो इंपॉर्टेंट का लगा लेना। ये आज के न्यूज़पेपर में है, पेज नंबर सिक्स पर प्रेजेंट है। हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने मेंशन किया है एक बहुत इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी को, नाम है इनका फाली एस नारिमन। तो यहाँ पर फाली एस नारिमन की तारीफ की है, बहुत ही ज़्यादा इनको प्रेज किया है, इनके काम को प्रेज किया है। आपको पता है रिसेंटली यहाँ पर इनकी डेथ हुई है इक्कीस फरवरी को, है ना। तो इक्कीस फरवरी को डेथ होने की वजह से भी यहाँ पर ये पर्सनैलिटी बहुत ही ज़्यादा चर्चाओं में है और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
तो दोस्तों इन व्यक्ति का कंट्रीब्यूशन कितना बड़ा रहा है ना, ये अब जब मैं आपको पढ़ाऊंगा तो आपको पता चलेगा। बड़े बड़े केसेस जो हुए हैं उन केसेस के अंदर में इनका एक बहुत बड़ा योगदान हमने देखा है। तो हाल ही में न्यूज़ ये आई थी कि जो एक इंपॉर्टेंट से जूरिस्ट, एक सीनियर एडवोकेट जिनका नाम है फाली एस नारिमन, जिनका फोटो आपको नजर आ रहा होगा, रिसेंटली इनकी डेथ होती है जब ये 95 एज के थे और 21 फरवरी को अभी यहाँ पर इनकी डेथ हुई है। इनका जो करियर है दोस्तों उसमें अगर आप देखोगे एज अ लॉयर इन्होंने लगभग 75 ईयर्स तक सर्व किया और आखिरी के कुछ साल यहाँ पर अगर आप देखोगे तो वो सुप्रीम कोर्ट में एज अ सीनियर एडवोकेट के तौर पर सर्व कर रहे थे। चलिए अब गहराई में चलते हैं और बा-, बात करते हैं इनके डिटेल्स के बारे में, इनके जीवन के बारे में। तो नारीमन जी का जन्म हुआ था 1929 में। कहाँ पर? जब बेसिकली यहाँ पर वो ब्रिटिश इंडिया कहलाता था, क्योंकि देश आज़ाद हुआ नहीं था, तो उस दौरान यहाँ पर इनका जन्म होता है। इन्होंने अपना लीगल करियर यानी कि लॉ के, लॉ का जो हमारा पूरा एरिया है उसमें इन्होंने अपना करियर स्टार्ट किया। कैसे? अपने को एज अ एडवोकेट एनरोल किया बॉम्बे हाई कोर्ट में 1950 में। और फिर दोस्तों यहाँ पर इनका स्टेटस धीरे धीरे बढ़ता चला गया। फिर बाद में यहाँ पर इनको एज अ सीनियर एडवोकेट के तौर पर डेजिग्नेट किया गया 1961 में। देन उसके बाद ये दिल्ली चले जाते हैं और दिल्ली में जाकर यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में प्रैक्टिस करते हैं। स्पेशली ये बात है 1972 की। और 1972 में ही दोस्तों न, अगर आप देखोगे तो नारीमन जी क्या होता है, इनको यहाँ पर as a additional solicitor general of India के तौर पर एज्यूम किया जाता है। कहने का मतलब है जैसे कोई कोर्ट में केस वगैरह होता है ना, तो उस केस में मान लो सरकार अगर कहीं पर इन्वॉल्व है तो सरकार को रिप्रेजेंट करने के लिए आपने सुना होगा नाम है ना, सॉलिसिटर जनरल। तो बेसिकली यहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो इनका जो रोल था additional solicitor general of India के तौर पर यहाँ पर देखने को मिला। तो इस पद पर इनको रखा गया 1972 में। लेकिन होता यह है जब इमरजेंसी इंडिया में इंपोज कर दी गई थी, लगा दी गई थी 26 जून 1975 में, उसके बाद या उसी दिन पर जब इमरजेंसी लगी भारत में दोस्तों, तभी यहाँ पर इन्होंने अपने पद से रिजाइन भी कर दिया। ये वो पर्सनैलिटी हैं जिनको पद्म भूषण से भी सम्मानित किया जा चुका है 1991 में, प्लस पद्म विभूषण से भी सम्मानित किया जा चुका है 2007 में। प्लस यहाँ पर इनका आपने कंट्रीब्यूशन देखा लीगल सेक्टर में। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पर ये एक बहुत ही प्रोमिनेंट ऑथर भी रह चुके हैं। कई सारे इंपॉर्टेंट बुक्स आपको यहाँ पर इनकी देखने को मिल जाएगी। बिफोर द मेमोरी फेड्स एक प्रकार की ऑटोबायोग्राफी है इनकी। Then state of the nation, India's legal system, can it be saved, इस प्रकार का एक बुक है। Then God save the honourable supreme court, इस प्रकार के दोस्तों यहाँ पर इंपॉर्टेंट वर्क्स इनके नजर आते हैं। इनके बेटे जस्टिस रोहिंटन एफ नारीमन, ये यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये भी एज अ सुप्रीम कोर्ट के जज सर्व कर चुके हैं।
अब बात यह आती है कि ये लॉयर रह चुके हैं, कई सारे केसेस यहाँ पर इन्होंने हैंडल करे होंगे, कई सारे केसेस में इनका इन्वॉल्वमेंट होगा, बिल्कुल सही बात है। चलिए अब ये बात करते हैं हम नारीमन जी का, कौन कौन से बड़े बड़े केसेस थे जिसमें एक योगदान था। सबसे पहला केस आता है 1967 का, IC Golaknath versus state of Punjab. और इस पर्टिकुलर केस के अंदर में कोर्ट का क्या ऑर्डर होता है कि जो पार्लियामेंट है वो हमारे फंडामेंटल राइट्स को नहीं छीन सकता, कम नहीं कर सकता। तो बेसिकली एक पिटीशन था कोर्ट के अंदर में जारी किया गया था, उस याचिका में जो कॉन्स्टिट्यूशन सेवनटीन्थ अमेंडमेंट एक्ट था उसको चैलेंज किया गया, इसको अमेंड किया गया था। अब फाली नारीमन जो थे वो पिटिशनर के बिहाफ में आए थे, पिटिशनर की साइड से आए थे। और दोस्तों जब ये पूरा केस हुआ तो 11 जज की बेंच बैठी और 11 में से जो यहाँ पर मेजोरिटी 6 जज थे उन्होंने यहाँ पर यह बोला कि जो आर्टिकल 13 क्लॉज 2 है इसको सपोर्ट करते हुए मेंशन किया कि जो पार्लियामेंट है वो यहाँ पे लॉ बना सकता है, ठीक है कानून बनाएगा, लेकिन कानून बनाते हुए आपने किसी के फंडामेंटल राइट्स का हनन नहीं करना है, फंडामेंटल राइट्स आप नहीं छीन सकते। पता है ना संविधान में आर्टिकल 12 से लेकर 35 तक जो आपको फंडामेंटल राइट्स दिए गए, मौलिक अधिकार मिले हुए हैं, तो ये वाले केस में इनका इन्वॉल्वमेंट था। दूसरा यहाँ पर सेकंड जज केस में इनका इन्वॉल्वमेंट था। अब ये क्या है मैटर। अब दोस्तों आपको पता है जैसे सुप्रीम कोर्ट के अंदर में अगर किसी को जज बनना है तो जज के अपॉइंटमेंट के लिए हमारे पास में एक पूरा प्रोसेस होता है जो अपनाया जाता है, एक कॉलेजियम सिस्टम होता है। उस कॉलेजियम सिस्टम में 5 जजेस होते हैं सुप्रीम कोर्ट के और एक होते हैं चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, है ना। तो सॉरी, एक होता है सी सी जी आई और बाकी यहाँ पर 4 होते हैं हमारे सुप्रीम कोर्ट के सीनियर मोस्ट जजेस। तो टोटल 5 मेंबर्स आपको देखने को मिल जाते हैं इस कॉलेजियम सिस्टम के अंदर में, ठीक है। ये बात आपको क्लियर हो गई। अब दोस्तों कॉलेजियम सिस्टम में ये पांचों लोग मिलकर आपस में कंसल्टेशन करके डिस्कशंस करने के बाद में किसी जज को अपॉइंट करते हैं आगे। अब होता यहाँ पर यह है कि स्टार्टिंग में इसमें कॉलेजियम सिस्टम में स्टार्टिंग में 5 मेंबर नहीं थे, स्टार्टिंग में केवल सीजीआई ही सारे केस केस को हैंडल करते थे। धीरे धीरे इसमें कुछ जजेस ऐड होते चले गए। जैसे पहला जज केस हुआ था 1981 में, फिर सेकंड जज केस की बात करेंगे तो 1981 में यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये केस होता है। सेकंड जज केस 1993 का था स्पेशली। यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने फर्स्ट जज केस को ओवर रूल करते हुए यहाँ पर बोला कि नहीं भाई, इस सिस्टम में 2 जजेस होंगे जो हमारे सीजीआई के साथ में डिस्कशंस करने के बाद में क्या करेंगे, यह जजेस को अपॉइंट करेंगे। तो इस तरीके से कुछ और जजेस बढ़ा दिए गए। फिर ऐसे दोस्तों यहाँ पर एक केस और होता है थर्ड जज केस, आपको पता होगा। तो यहाँ पर भी अगर आप देखोगे तो जजेस को और बढ़ा दिया गया था। तो इसी थर्ड जज केस में ही जो सी हमारा कॉलेजियम सिस्टम है इसमें टोटल 5 मेंबर्स हो गए थे।
चार सीनियर मोस्ट जजेस और यहाँ पर एक हो गए सीजीआई। तो ये पांच लोग मिलकर आज हमारे कोर्ट में जजेस को अपॉइंट करने का काम करते हैं। तो दोस्तों जजेस धीरे धीरे बढ़ाने को लेकर जो ये पर्टिकुलर केस हुआ था उसमें भी यहाँ पर नारीमन जी का एक बहुत बड़ा इन्वॉल्वमेंट देखने को मिला था। फिर एक बार तो केस ये होता है एनजेएसी का, आपको पता होगा, यह है नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन, यानी जो कॉलेजियम सिस्टम बना था इसको ख़त्म करके एक नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन होना चाहिए, इस प्रकार का एक केस हुआ। तो इस केस में यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने इस एनजेएसी को खारिज कर दिया। इसको बोला गया ये कॉन्स्टिट्यूशन के अगेंस्ट है। स्पेशली यहाँ पर अगर ये केस पास होगा तो हमारी जुडिशरी इंडिपेंडेंट नहीं रहेगी, जुडिशरी के ऊपर कहीं ना कहीं दबाव रहेगा गवर्नमेंट का फिर, क्योंकि यहाँ पर जजेस को अपॉइंट करने का तरीका बदला जा रहा था इस पर्टिकुलर प्रोसेस में, तो इस प्रोसेस को हटाया गया। नारीमन जी ने यहाँ पर इस केस को रिप्रेजेंट किया, रिप्रेजेंट करते करते एनजेसी को चैलेंज भी किया, बोला ये कमीशन सही नहीं है, इस कमीशन से जो जुडिशरी की इंडिपेंडेंस है वो कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज़ होती हुई नजर आएगी, तो हम नहीं चाहते जुडिशरी का इंडिपेंडेंस कॉम्प्रोमाइज़ हो, क्योंकि एक प्रॉपर डेमोक्रेसी में जुडिशरी का इंडिपेंडेंट होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक है, ये बड़े बड़े केसेस थे। ऐसी कुछ और इंपॉर्टेंट केसेस थे यहाँ पर फली एस नारीमन जी के, जैसे Bhopal gas tragedy versus Union of India 1989 का केस। आपको पता है ना, भोपाल के अंदर में रात में जो एक गैस लीक हो गई थी इस कंपनी से, उनके कुछ अपने मिस्टेक्स की वजह से, जिसकी वजह से एक बहुत बड़ा खतरा देखने को मिला। दो सप्ताह के अंदर अंदर आठ हज़ार लोगों की जान चली गई थी, फिर बाद में कई और हज़ार लोगों की जान गई। बयालीस टन जो गैस है वो रिलीज़ हो गई थी आसपास। तो ये हाल यहाँ पर उस समय पर हुआ था, काफ़ी बड़ा लॉस हमने देखा था। इवन आज भी कई सारे लोग ऐसे हैं जो इम्पैक्टेड हैं उस ट्रेजेडी के अंदर में। तो इस केस में यहाँ पर इस कंपनी से पैसा दिलवाने के लिए बोला गया था, ठीक है। तो यहाँ पर जो एडवोकेट थे नारीमन जी, ये अपियर होते हैं, यूनियन कार्बाइड को रिप्रेजेंट करते हैं और यहाँ पर कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा जो अमाउंट है वो भी पे करने की बात करते हैं, स्पेशली इस ट्रेजेडी के अंदर में जो भी पीड़ित लोग थे उनको यहाँ पर इस कंपनी से अमाउंट भी दिलवाया। फिर एक केस था TMA Pai foundation versus state of Karnataka. यहाँ पर नारीमन जी आर्ग्यू करते हैं, एक इंपॉर्टेंट केस था, स्पेशली माइनॉरिटी राइट्स की बात होती है। तो यहाँ पे माइनॉरिटी राइट्स जो अल्पसंख्यक हैं उनके हकों के लिए यहाँ पर लड़ा गया। देन उसके बाद एक और केस हुआ Nabam Rebia and Bamang Felix v deputy speaker 2016। तो ये जो पर्टिकुलर केस आपको देखने को मिलेगा दोस्तों, यहाँ पर बोला गया था जो गवर्नर होता है, गवर्नर को हमारे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर को, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के एड एंड एडवाइस पर काम करना पड़ेगा, ठीक है। तो स्पेशली यहाँ पर एक एक मैटर हो गया था जहाँ पे गवर्नर कुछ डिसीजंस ले रहे थे, है ना। गवर्नर यहाँ पर असेंबली सेशन को आ, कह सकते हो एडवांस कर रहे थे, बट होता यहाँ पर यह है कि बीच में आया कोर्ट और कोर्ट ने यहाँ पर बोला जो गवर्नर है भैया उनके पास में ये सारी पावर नहीं है। गवर्नर किसी भी स्टेट का है तो वो जो काम करेगा वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की एडवाइस पर काम करेगा, चीफ मिनिस्टर के एडवाइस पर काम करेगा। गवर्नर को अपने हिसाब से कुछ सेट करने की ज़रूरत नहीं है।
तो ये पर्टिकुलर केस था। फिर कावेरी वाटर डिस्प्यूट था दोस्तों, यहाँ पर नारीमन जी कर्नाटका को रिप्रेजेंट कर रहे थे, 30 साल पुराना विवाद था ये, है ना। यहाँ पर कर्नाटका से बोला गया, कर्नाटका को जो पानी दिया गया था उसको थोड़ा सा कम किया गया कि पर कर्नाटका इतना पानी देगा तमिलनाडु को, है ना। ये बेसिकली एक सारा एक नदी के पानी को लेकर लड़ाई थी, तो उस केस में इन्होंने रिप्रेजेंट किया। तो ये सारे इंपॉर्टेंट केसेस थे जिसके बारे में आप थोड़ा थोड़ा ध्यान रख सकते हैं, एग्जाम के लिए काफ़ी रेलिवेंट हो सकता है हम ना। फिर एक और टॉपिक आता है, ये भी हमारे एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इकोनॉमिक टाइम्स में मेंशन किया गया है। भारत का जो कोल और लिग्नाइट प्रोडक्शन है ये अभी तक का सबसे ज़्यादा हुआ है 2024 में, है ना। इंडिया में जो कोल पाया जाता है उसमें स्पेशली जो लिग्नाइट का उत्पादन है ये 1 बिलियन टन से ज़्यादा हुआ। ये स्टेटमेंट खुद हमारे कोल मिनिस्टर प्रहलाद जोशी ने दिया है। तो ज़रा जानते हैं, आओ कोल का स्टेटस इंडिया के रिस्पेक्ट में डिस्कस करेंगे। पहले भी मैं आपको ये पढ़ा चुका हूँ, लेकिन पहले से हटकर डेटा है थोड़ा सा, ठीक है। तो चीज़ें रिपीटेड नहीं है, थोड़ा सा हटकर डेटा है, तो उसको ध्यान रखिएगा, थोड़ा सा और रेलिवेंट और अपडेटेड डेटा है। तो होता यह है कि न्यूज़ यह है कि जो हमारे यूनियन मिनिस्टर ऑफ कोल हैं, इन्होंने इन्फॉर्म किया कि कोल और लिग्नाइट का प्रोडक्शन दिन ब दिन ग्रो करता चला गया और पिछले 10 सालों में 70% से ज़्यादा इस बार कोल का उत्पादन किया गया है, ठीक है। अब ये जो पूरा का पूरा अचीवमेंट हुआ है, इसका इंपॉर्टेंस क्या देखने को मिलेगा? इसका इंपॉर्टेंस ये होगा, एनर्जी भरपूर मात्रा में मिलेगी, एनर्जी के लिए इतना इतना भागना नहीं पड़ेगा, एनर्जी सिक्योरिटी के ऊपर काम देखने को मिल जाएगा, है ना। जो हम इंपोर्ट कर रहे थे कोयला, वो थोड़ा सा यहाँ पर ऑब्वियस सी बात है कम करेंगे। सिंपल सी बात है भैया, जब प्रोडक्शन बढ़ा है तो जो इंपोर्ट हो रहा है वो इंपोर्ट के ऊपर कंट्रोल लग पाएगा। तीसरी चीज़ अगर आप देखोगे तो दोस्तों, जो भारत का पूरा कोयले का सेक्टर है, इसका करंट स्टेटस क्या है, इसकी स्थिति क्या है, जरा ये जान लेते हैं। जब बात करते हैं कोयले की, तो भारत पांचवा सबसे बड़ा जियोलॉजिकल रिजर्व से लेकर बैठा है कोयले के, पांचवा सबसे बड़ा देश जहां पर बहुत सारे कोयले के भंडार हैं और सेकंड लार्जेस्ट कंज्यूमर भी है पूरे दुनिया में। कोयले के भंडार तो हैं, कोयले का उत्पादन भी हो रहा है, लेकिन दूसरे नंबर पर सबसे ज़्यादा कंजम्पशन के लिए भी हम आगे हैं, क्योंकि पॉपुलेशन ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा है। फिर बात करेंगे प्रोडक्शन की, तो इंडिया में जो सबसे बड़ा प्रोड्यूसर है वो है कोल इंडिया लिमिटेड, इससे बड़ा प्रोड्यूसर कोई नहीं है। इंडिया में जितना भी कोल का उत्पादन हो रहा है उसका 70% से ज़्यादा प्रोडक्शन केवल कोल इंडिया लिमिटेड कर रहा है, वेरी इंपॉर्टेंट। फिर बात आती है इंपोर्ट की। भले ही प्रोडक्शन कितना भी हो दोस्तों, हमारी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए हमें इंपोर्ट भी करना पड़ता है। जैसे साल 2023-24 के अंदर में इंडिया ने 217.75 मिलियन टन्स के आसपास कोयला इंपोर्ट किया। स्पेशली नॉन मेकिंग कोल यहाँ पे सबसे ज़्यादा हमने इंपोर्ट किया। अब इंपोर्ट किया क्यों, उसके पीछे के रीजंस क्या हैं, और मैं आपको ये थोड़ा सा बताता हूँ। जो हमारा पूरा कोयला सेक्टर है इंडिया का, इसमें कुछ चुनौतियाँ भी हैं, चैलेंजेस भी हमारे सामने आते हैं। जैसे चैलेंज नंबर 1, कई बार क्या हो रहा है, जहाँ पर कोयला सबसे ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है, जो कोल एरियाज़ हैं, है ना, वहाँ पर बेफालतू की बारिश होना और वो बारिश बढ़ जाना, अनसीजनल रेन होना, स्पेशली बिना सीज़न की बारिश हो रही है, जिसकी वजह से यहाँ पर ये पूरी इंडस्ट्री अफेक्ट होती है। देन जो पावर सेक्टर कंज्यूमर्स हैं, है ना, जो पावर प्रोड्यूस कर रहे हैं स्पेशली, वो पेमेंट नहीं देते हैं इन आ, कह सकते हो रिजर्व्स को, तो पेमेंट इनको नहीं मिल पाती है। ये भी एक बहुत बड़ा चैलेंज है। इंडस्ट्रियल इश्यूज आते हैं। फिर उसके बाद में बाद में आपको पता है कोयले के प्रोडक्शन के लिए एक बहुत बड़ा ज़मीन चाहिए, एनवायरमेंटल चैलेंजेस होते हैं। फिर कोयले की क्वालिटी भी मैटर करती है, अगर क्वालिटी बेकार है तो ऑब्वियसली बात है ज़्यादा बढ़िया एनर्जी प्रोड्यूस नहीं कर पाएगी और कोयला भी बहुत जलाना पड़ेगा, जिससे प्रदूषण बहुत होगा। तो यहाँ पर हम लोग क्या कर रहे हैं, हम यहाँ पर कोयले की क्वालिटी के ऊपर काम कर रहे हैं, जिसमें हाई ऐश सल्फर मतलब क्वांटिटी अभी आपको क्वालिटी ऐसी देखने को मिलेगी, चैलेंज है एक बहुत बड़ा। फिर बात आता है एक और चैलेंज की, वो है टेक्नोलॉजी हमारे पास में बहुत पुरानी है। आज हम कोयले का खनन कर रहे हैं, प्रोडक्शन कर रहे हैं, तो उसमें टेक्नोलॉजी बहुत पुरानी इस्तेमाल हो रही है, प्रोडक्टिविटी बहुत कम है, है ना, पैसा बहुत ज़्यादा लग रहा है, प्लस सेफ्टी को लेकर कई सारे इश्यूज़ हैं। तो ये सारी समस्याएं, ये सारा चैलेंजेस को देखते हुए हमारे इस पूरे कोयले सेक्टर में दोस्तों कुछ सुधार करने की बात की गई, कुछ की रिफॉर्म्स लिए गए। उस सुधार में सबसे पहला सुधार है coal mines and special provisions act 2015। ये जो एक्ट है दोस्तों, इसका मेन काम है इंश्योर करना कि जो भी ऑक्शनिंग हो रही है, जो भी नीलामी की जाती है, जहाँ पे कोयले का उत्पादन हो रहा है, वो सही तरीके से होए। फिर उसके बाद में दूसरा जो हमारा रिफॉर्म था वो है mines and minerals development regulation act amendment 2021। यहाँ पर जो कंपनीज है दोस्तों उनको लाइसेंस प्रोवाइड करवाने की बात की गई। देन सिंगल विंडो क्लियरेंस, यहाँ पर जो कोल माइंस हैं, कोल माइंस को ऑपरेशनलाइज काम करने का तरीका है उसको और सिंपल किया गया। तो इस तरीके से कुछ रिफॉर्म्स लाए गए थे कोल सेक्टर को थोड़ा सा स्मूथली रन करने के लिए। तो रिफॉर्म्स के बारे में थोड़ा सा ध्यान रखा जा सकता है, ठीक है। चलिए एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक एग्जाम के लिए, ये आज के ही अखबार में प्रेजेंट है। आज का The Hindu अखबार उठाओगे पेज नंबर सिक्स पर ये आर्टिकल आपको देखने को मिल जाएगा। यहीं पर मैंने इंडियन एक्सप्रेस वाली भी लगा दिया, इंडियन एक्सप्रेस में भी आज का अखबार में मेंशनड है। तो दोस्तों आपको पता है इजराइल और हमास के बीच में यहाँ पर ये युद्ध होता है सात अक्टूबर में। उसके बाद से यहाँ पर लगातार इजराइल ने बहुत सारे बॉम्ब बरसाए हैं पूरे के पूरे गाजा पट्टी के ऊपर में, और उसकी वजह से हालात बहुत ज़्यादा ख़राब हैं। इजराइल के ऊपर भी लगातार अटैक हो रहा है, इजराइल भी लगातार अटैक कर रहा है। अब ऐसा सिचुएशन बना हुआ है इजराइल के अंदर जो कि काफ़ी अनस्टेबल है, और ऐसे खतरे ही सिचुएशन में लगभग 60 इंडियन कंस्ट्रक्शन वर्कर्स हैं जो इजराइल के लिए जा चुके हैं, इजराइल में काम करने के लिए जा चुके हैं। क्यों? क्योंकि इजराइल में वर्कर्स का शॉर्टेज तो है। दूसरी बात दोस्तों, इजराइल बहुत अच्छा पेमेंट कर रहा है इस समय पर। तो भारत और इजराइल ने मिलकर एक अग्रीमेंट साइन किया है कि भारत अपने वर्कर्स को भेजेगा इजराइल में काम करने के लिए। एक बढ़िया पेमेंट यहाँ पर इजराइल प्रोवाइड करवा रहा है हमारे वर्कर्स को। लेकिन बात आती है सेफ्टी की, तो सरकार ने खुद यहाँ पर इजराइल से बोल दिया है कि इजराइल को सभी भारतीय वर्कर की सेफ्टी को इंश्योर करना होगा।
भाई आप ले जा तो रहे हो इंडियन वर्कर्स को काम करवाने के लिए, अपनी इकॉनमी के अंदर में ऐड अप करने के लिए, लेकिन ध्यान ये भी रखना है कि यहाँ पर जो हमारे वर्कर्स हैं उनको या फिर उनके साथ में कोई गलत चीज़ ना हो, जो वर्कर्स हैं उनकी सेफ्टी के ऊपर प्रॉपर ध्यान रखा जा सके। ठीक है, अब मैं आपको बताता हूँ ये अग्रीमेंट वगैरह क्या था जिसके बेसिस पर ये काम हुआ। तो दोस्तों इस पूरे गाज़ा पट्टी पर जो युद्ध हो रहा है, इसी बीच में इंडियन कंस्ट्रक्शन वर्कर्स का जो पहला बैच है वो इसराइल जा चुका है। तो जो यहाँ पर इंडियन वर्कर्स इसराइल जा रहे हैं, इस पूरे प्रोसेस को सपोर्ट किया जा रहा है एनएसडीसी के थ्रू, एनएसडी इंटरनेशनल के थ्रू। ये हमारा क्या एक जी टू जी गवर्नमेंट अग्रीमेंट का हिस्सा है। ध्यान रखने का, भारत और इसराइल के बीच में एक अग्रीमेंट हुआ है, गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट अग्रीमेंट। ठीक है, और ठीक है, तो इसी अग्रीमेंट के तहत अगर हम देखेंगे तो एनएसडीसी इंटरनेशनल इसका हिस्सा है। ये क्या है? National skill development corporation international, एक नॉट फॉर प्रॉफिट कंपनी है जिसका प्रॉफिट कमाना कोई मकसद नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पे अगर आप देखोगे जिसमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का 49% आपको स्टेक देखने को मिलेगा, होल्डिंग देखने को मिलेगी। तो इन सब ने सपोर्ट करके जो कंस्ट्रक्शन वर्कर्स हैं इनको इस पूरे अनस्टेबल से रीजन में भेज दिया है। हालांकि हाँ, सिचुएशन ये है कि ये एक एथिकल कंसर्न है, कई सारे लोग प्रश्न उठा रहे हैं कि भाई क्या इन वर्कर्स को वहाँ पर भेजना सही है, वहाँ पे इतना ज़्यादा खतरा है तो तो एथिकल कंसर्न्स डेफिनेटली यहाँ पर उठकर आए हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पर इंडिया ऑलरेडी कुछ एडवाइजरीज जैसे पहले जारी कर चुका है इंडियंस को, इंडियंस इंडियंस जो इसराइल में प्रेजेंट है उनसे पहले ही बोल चुके हैं भाई आप सेफ जोन में आ जाओ, जितना कोशिश हो सेफ जोन में पहुंच जाओ, कोई खतरा ना हो आपके पास में। और दूसरी तरफ यहाँ पे हम अपने कंस्ट्रक्शन वर्कर्स को भेज रहे हैं, तो क्या सही है ये? इसको लेकर क्वेश्चन उठाया गया। इसमें एथिकल इशू पहला आ रहा है लाइफ वर्सेस लिविंग, क्योंकि जनरली हो क्या रहा है दोस्तों, जितने भी वर्कर्स यहाँ पर गए एक्सट्रीमली बैकवर्ड एरिया से गए, जो कि इसराइल यहाँ पर पहुंच गए, उन्होंने अपना जीवन दाव पे लगा रखा है। ऑब्वियसली बात है, इतना सारा खतरा है, कभी भी कुछ भी आके गिर जाए उनके ऊपर। लेकिन क्या हो रहा है, इसराइल बहुत ज़्यादा हाईएस्ट वेजेस प्रोवाइड करवा रहा है एज कंपेयर टू इंडिया। दूसरा एथिकल इशू है एक्सप्लॉयटेशन ऑफ वर्कर। कई सारे सोशल एक्टिविस्ट का क्लेम करना यह है कि जो वर्कर्स हैं फ्रॉम आउटसाइड ऑफ इसराइल, उनके साथ में मिसट्रीट भी किया जाता है। फिर है मोरल डिलेमा। ये जो वॉयलेंस है, सफरिंग है, इसकी वजह से दोस्तों यहाँ पर कुछ प्रॉब्लम्स हमको देखने को मिल सकती हैं। अब बात ये आती है कि आखिरकार कौन कौन से स्टेप्स हैं जो कि भारत सरकार ने उठाए हैं अपने इंडियन वर्कर्स के लिए जो इसराइल में प्रेजेंट हैं। तो दोस्तों जब हम लोग बात करते हैं सेफ्टी की, तो जैसे मैंने बोला कि अग्रीमेंट साइन कर रखा है गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट अग्रीमेंट। उस अग्रीमेंट के अकॉर्डिंग जो इंडियन वर्कर्स हैं उनके साथ में इक्वल ट्रीटमेंट किया जाएगा और इसराइल के सिटीजन्स को जो लेबर राइट्स मिलते हैं उसके बेसिस पर ही ट्रीटमेंट होगा। ऐसा नहीं है इनके साथ में कोई भेदभाव होगा, इनके साथ में गलत होगा, तो इक्वली जैसे वहाँ के लेबर ट्रीट किए जा रहे हैं वैसे इनको ट्रीट किया जाएगा। ये इस अग्रीमेंट में मेंशन किया गया।
दूसरा, इन लोगों को प्रॉपर मेडिकल इंश्योरेंस प्लस और जो इंपॉर्टेंट कवरेज है, सिक्योरिटी कवरेज है, ये सारी चीज़ें प्रोवाइड करवाई जाएंगी। टाइम पर इनको वेजेस मिलते रहें, टाइम पर अपनी मजदूरी मिल जाए, है ना। तो ये सब कुछ टाइम पर होगा, ये इस अग्रीमेंट के अंदर में ऑलरेडी मेंशन कर लिया गया है। ठीक है, बात क्लियर हो गई। चलिए एक और आर्टिकल पर आते हैं। ये ऑल इंडिया रेडियो की न्यूज़ है और आपको पता है एआईआर जो सोर्स है हमारा, ये एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। यहाँ पर बात हो रही है नेपाल का जो लोअर हाउस है उसने अभी अप्रूवल दे दिया है बिम्स्टेक चार्टर को। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक। अब ये क्या है बिम्स्टेक चार्टर, ज़रा डिटेल से अपन समझेंगे। उससे पहले ये जान लेते हैं कि आखिरकार ये अप्रूवल जो दिया है नेपाल के फेडरल पार्लियामेंट ने, तो क्या अभी तक कोई अप्रूवल नहीं दिया था? नहीं दोस्तों, अभी तक कोई अप्रूवल नहीं मिला था। अब ये बिम्स्टेक चार्टर मैं आपको डिटेल से समझाऊं उससे पहले कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन यानी प्रीलिम्स के लिए कुछ फैक्ट्स जरूर से बटोर के चलना, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। ये चार्टर क्या है दोस्तों? ये चार्टर एक प्रकार का प्रॉपर फाइनल डॉक्यूमेंट है। इस डॉक्यूमेंट के अंदर में जो बिम्स्टेक ग्रुप के स्ट्रक्चर है, प्रिंसिपल्स क्या है, इसके गोल क्या है, उन सब चीज़ों को मेंशन किया गया है। तो कई सारी कंट्रीज जो बिम्स्टेक में ऑलरेडी प्रेजेंट हैं उन्होंने इसको साइन कर रखा है। कहोगे बिम्स्टेक बिम्स्टेक बोल रहे हैं, है क्या ये बिम्स्टेक? बिम्स्टेक बेसिकली एक पर्टिकुलर ग्रुप है जिसमें सात कंट्रीज यहाँ पर इसके मेंबर्स हैं। अच्छा, बिम्स्टेक की फुल फॉर्म क्या है? इसके फुल फॉर्म है Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation. ठीक है, ध्यान रखिएगा दोस्तों। ये जो पर्टिकुलर ग्रुप है ना, अगर आप देखोगे जो पूरा हम चार्टर की बात कर रहे थे, इसको साइन और एडॉप्ट किया गया था मार्च 2022 में, जो पांचवा बिम्स्टेक का समिट हुआ था तब इस चार्टर को साइन किया, जहां पर बिम्स्टेक के गोल्स वगैरह के बारे में मेंशन किया गया। इस चार्टर को हर एक कंट्री ने कह सकते हो कि साइन कर लिया था नेपाल को छोड़कर। नाउ फाइनली नेपाल ने भी यहाँ पर इसको अप्रूवल दे दिया। ये जो ग्रुप है बिम्स्टेक पूरा, ये बना था 1997 में, ताकि जो कुछ इश्यूज थे आपस में इकॉनमी को मिलकर कोलैबोरेट करके ग्रो किया जाएगा, सोसाइटी प्रोग्रेस के ऊपर काम किया जाएगा, इस कॉन्सेप्ट्स के बेसिस पर ये बिम्स्टेक ग्रुप को बनाया गया और इन कंट्रीज़ को अडॉप्ट किया गया। तो आज के समय पर दोस्तों बिम्स्टेक के अंदर में मेंबर्स कितने हैं, सदस्य कितने हैं, आपसे क्वेश्चन बन सकता है। प्लीज़ प्लीज़ ध्यान रखिएगा, इसको नोट डाउन कर लीजिएगा। ये छः मेंबर्स आपको सॉरी सात मेंबर्स आपको बिम्स्टेक के देखने को मिलेंगे। फिर से बोल रहा हूँ, Bangladesh, Bhutan, India, Myanmar, Nepal, Sri Lanka and Thailand. ये कुछ कंट्रीज आपको नजर आती हैं बिम्स्टेक में। क्लियर? चलिए एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक, ये भी प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे कुछ शॉर्ट न्यूज़ हैं, छोटी छोटी न्यूज़, जिसको अक्सर हम इग्नोर कर देते हैं, लेकिन वही इग्नोरेंस कहीं ना कहीं एग्जाम में हमको फिर घाटे में ले जाता है। बट मैं वो नहीं कर रहा हूँ यहाँ पे, चाहे वो आपकी वेरी शॉर्ट न्यूज़ हो, चाहे वो शॉर्ट न्यूज़ हो, चाहे वो लंबी न्यूज़ हो यानी लॉन्ग न्यूज़ हो, चाहे वो एडिटोरियल हो, हर एक चीज़ को जो इंपॉर्टेंट है उसको मैं कवर करता हूँ इस वीडियो में।
अब जैसे ये आर्टिकल है, ये आर्टिकल वैसे तो बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, लेकिन कई बार क्या होगा हम इसको इग्नोर कर देंगे ज़्यादातर लोग। लाइव मिंट में, इंडियन एक्सप्रेस में, मनी कंट्रोल में, सभी जगह पर मेंशन किया गया है। क्या बात हो रही है? एक रिपोर्ट हमारे सामने आई है जिसमें बताया जा रहा है कि भारत और यूरेशियन इकोनॉमिक यूनिट, जिसको हम EEU के नाम से जानते हैं, इन दोनों ने मिलकर ऑफिशियली बातचीत की है फ्री ट्रेड अग्रीमेंट नेगोशिएशन की। Very very important free trade agreement, एक ऐसा कह सकते हो अग्रीमेंट कर रहे हैं जिसके बेसिस पर जो ये EEU है, यूरेशियन इकोनॉमिक यूनियन, इसके अंदर जो कंट्रीज हैं और प्लस भारत, ये आपस में मिलकर व्यापार करेंगे और व्यापार में काफ़ी सारी छूट देंगे एक दूसरे को, सपोर्ट करेंगे व्यापार में। तो इसको लेकर अभी ये निगोशिएशन जो बातचीत है वो स्टार्ट हो चुकी है, जिस वजह से न्यूज़ में यूरेशियन इकोनॉमिक यूनियन चर्चा में है। चलिए अब डायरेक्टली यहाँ पे बात करेंगे ये EEU है क्या। तो दोस्तों यहाँ पर जब बात करें इस ग्रुप की, तो इस ग्रुप को क्रिएट किया गया था, बनाया गया था ताकि यूरोपियन यूनियन जैसा एक पूरा ग्रुप बनाया जा सके। ध्यान रखिएगा, कहोगे यूरोपियन ही तो है, नहीं, ये यूरेशियन है, ठीक है। यूरेशिया क्या है? बेसिकली एशिया और यूरोप वाला जो हिस्सा जब मिल जाता है इसको बोलते हैं यूरेशिया। यूरोपियन यूनियन आपका इधर है जिसमें टोटल 27 कंट्रीज अलग हैं, ठीक है। तो यूरोपियन यूनियन जैसे 27 देश है ना, आपस में एक इनका एक कॉमन सा मार्केट है, व्यापार कर रहे हैं, छूट मिल रही है, वैसे ही एक मार्केट क्रिएट किया जाता है यहाँ पर European Union, sorry Eurasian Economic Union में। तो भारत आज के समय पर इन 5 देशों के साथ में व्यापार करने के ऊपर फोकस कर रहा है। ये देख ध्यान से याद रखिएगा दोस्तों, यूरेशियन इकोनॉमिक यूनियन में 5 कंट्रीज आती हैं। इस यूनियन के 5 मेंबर्स आपको नजर आएंगे। अजरबैजान का नाम बस ऐसे ही है। 5 मेंबर्स में आपका बेलारूस, रशिया, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान और अर्मेनिया, ये 5 कंट्रीज आती हैं। तो भारत ने अभी इन 5 कंट्रीज के साथ में व्यापार को लेकर अपने discussion, specially free trade agreement की बातचीत की है। और ध्यान रखिएगा कि ये जो यूरेशियन इकोनॉमिक यूनियन है, ये पर्टिकुलर बॉडी बनाई गई थी, इसको लेकर एक ट्रीटी साइन किया गया था 2014 में अस्ताना के अंदर, जो आज नूर सुल्तान के नाम से जाना जाता है। 5 मेंबर्स कौन कौन से हैं ध्यान रखिएगा, आर्मेनिया, बेजर, अजरबैजान, सॉरी अजरबैजान कह रहा हूँ, Armenia, Belarus, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Russia, ये 5 कंट्रीज इसमें आती हैं। और इस पूरे अगर हम यूनियन को देखें तो इसमें से कौन सा देश ऐसा है जिसका व्यापार भारत के साथ में सबसे ज़्यादा है? तो सिंपल सी बात है, आपको पता ही है भाई, रशिया है। अगर आप इस पूरे यूरेशियन इकोनॉमिक यूनियन को देखोगे तो इसमें रशिया जो है इंडिया का टॉप ट्रेडिंग पार्टनर है, जिसके साथ में जो बायलैटरल व्यापार जो हुआ है 2023 में 49.4 बिलियन यूएस डॉलर्स का हुआ है, ठीक है, ध्यान रखिएगा।
नाउ अगला आर्टिकल, ये भी एग्जाम के लिए सुपर इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों। इंडियन एक्सप्रेस में मेंशन एक्सप्लेन सेक्शन पर आप चेक कर पाओगे। अभी हाल ही में चर्चा में आ चुका है हेवेना सिंड्रोम। ये हेवेना सिंड्रोम क्या होता है? एक ऐसी बीमारी जिसमें ऊपर से ना कोई कट लगेगा, ना कुछ लगेगा बॉडी में, ना ऊपर से कोई चोट लगेगी, लेकिन अंदर ही अंदर से खाई जाएगी। अब ये कौन सी बीमारी है? ये हेवेना सिंड्रोम। ये अटैक है बेसिकली, जो कि रशियन इंटेलिजेंस यूनिट, यहाँ पर रशियन इंटेलिजेंस यूनिट के साथ में लिंक नजर आ रहा है। क्या है पूरा मैटर, आओ मैं आपको विस्तार से समझाता हूँ। हुआ यहाँ पर यह एक जॉइंट मीडिया इन्वेस्टिगेशन ने यहाँ पर लिंक किया इस हेवेना सिंड्रोम के सिम्टम्स को। बोला जा रहा है कि यूएस का जो डिप्लोमेट्स हैं, यूएस के डिप्लोमेट्स ने रशियन इंटेलिजेंस यूनिट में अलग अलग जगह में हेवेना सिंड्रोम के सिम्टम्स को फेस किया है। और यूएस खुद बोल चुका है कि यूएस के जो डिप्लोमेट्स ऑफिशियल्स हैं, अलग अलग जगह पर इनको हेवेना सिंड्रोम के लक्षण नजर आए अपने बॉडी में, यानी उन पे हेवेना सिंड्रोम का अटैक हुआ है, आप ऐसा कह सकते हो, यूएस कह रहा है। चलिए अब ये तो बात हो गई, साइड में कर दो इसे, ये एग्जाम में आपको हेल्प भी नहीं करेगा। एग्जाम में जो हेल्प करेगा वो है डायरेक्टली हेवेना सिंड्रोम, पता होना चाहिए ये है क्या। तो दोस्तों ये जो सिंड्रोम है इसमें डायरेक्टली मेंटल हेल्थ के ऊपर अटैक होता है, ठीक है। अब होता क्या है कि मैं आपको डिटेल से बताता हूँ। ये कुछ हमारे पास में हिंदी आर्टिकल्स भी हैं, सब कुछ मिक्स करके ऐसे पढ़ेंगे कि बस समझ में मस्त तरीके से आए, ये हमारे लिए ज़रूरी है क्योंकि रटना नहीं है, लॉजिक क्लियर होना ज़रूरी है। तो दोस्तों हेवेना सिंड्रोम के कुछ लक्षण होते हैं, जैसे एक या दो, यानी जो हमारे कान हैं उन दोनों कानों में दर्द हो जाना, अजीबो गरीब आवाज़ सुनाई देती है, सू करके ऐसी आवाज़ दिमाग में जा रही होती है, है ना, कुछ भी प्रॉपर सुनाई नहीं देता या बहुत कम सुनाई देता है, हर चीज़ बहुत जल्दी जल्दी इंसान भूल जाता है, मतलब भूल जाता है, उसे चक्कर आने लगते हैं, जी बहुत ज़्यादा मिचलाता है, सब कुछ धुंधला धुंधला दिखाई देने लगता है। ये लक्षण है हेवेना सिंड्रोम के। और मतलब आप कह सकते हो कि बहुत ही कुछ ऐसी स्पेसिफिक जगह है जहां पर ये दर्द आपको देखने को मिलेगा शरीर में। लंबे समय तक यहाँ पर जो समस्याएं हैं वो चलती रहती हैं, सिर दर्द है, सोने में परेशानी हो रही है, डिप्रेशन है, इन सब चीज़ों का सामना करना पड़ता है। समझ गए? सबसे पहले बार दोस्तों यहाँ पर जो हेवेना सिंड्रोम का केस है वो ये निकल कर आया था क्यूबा में, ठीक है। क्यूबा में सबसे पहले ये केस निकल कर आया था यहाँ पर। तब से ही बार बार क्या हो रहा है, हेवेना सिंड्रोम चर्चा में है। क्यूबा के साथ साथ दोस्तों अगर आप देखोगे चीन, चीन में 2018 में हेवेना सिंड्रोम का सबसे पहला केस आया। क्यूबा में 2016 में सबसे पहला केस मिला था। अमेरिका में 2019 में, देन अमेरिका 2020 में, देन भारत 2021 में, भारत में भी ये केस मिल चुका है। ऑस्ट्रेलिया में 2021 में, जर्मनी 2021, वियतनाम 2021 एंड सर्बिया 2021। ये सारी वो कंट्रीज है जहाँ पर इस प्रकार का हेवेना सिंड्रोम का जो पर्टिकुलर इशू है वो नज़र आया है। बात यह है, ये कोई अटैक है क्या? हाँ, बोला तो जा रहा है कोई अटैक है। ये बेसिकली माइक्रोवेव हथियार से किया जाता है। इस तरह का हथियार जिसमें से एक लेज़र निकलती है, और ये लेज़र को हम बोलते हैं direct energy direct energy weapon. और दोस्तों ये अगर आप देखोगे तो ऊपर से कोई चोट नहीं पहुंचाते, ऊपर से ना ही कोई कट भी कट वगैरह लगेगा, ना ही आपको कुछ कोई चोट लगेगी, कुछ भी नहीं होगा ऊपर। लेकिन यही माइक्रोवेव हथियार शरीर के अंदर जो पानी प्रेजेंट है हमारा उसको गर्म कर देते हैं। उसे जब गर्म करते हैं तो उससे बॉडी में जलन होने लगती है और कई सारी प्रॉब्लम्स इकट्ठी होनी स्टार्ट हो जाती हैं। क्या ये वाले वेपन अमेरिका और चाइना के पास में है? हाँ दोस्तों, अमेरिका के पास में इस प्रकार का माइक्रोवेव हथियार सबसे पहले 2007 में लाया गया था। फिर अमेरिका ने यहाँ पर इसे बनाया, जिसे वो एक्टिव डिनायल सिस्टम भी यहाँ पर बोलते हैं। तो अमेरिका और चाइना के पास में इस प्रकार के जो माइक्रो वेपन्स हैं वो यहाँ पे नज़र आते हैं, ध्यान रखिएगा। तो हैवेना सिंड्रोम अभी भी मिस्ट्री है, इसको लेकर कई सारी रिसर्चेस की जा रही हैं, आखिरकार इसमें होता क्या है कि एक इंसान पूरा पागल हो रहा है। क्यूबन सिटी में सबसे पहली बार इसको खोजा गया, वहीं की वहीं पे एक जगह है हेवेना, वहाँ पर सबसे पहली बार पाया गया था, तो इस वजह से इसका नाम हेवेना सिंड्रोम रख दिया गया। बाकी इसमें लक्षण क्या क्या दिखाई पड़ते हैं वो मैं आपको एग्जैक्टली बता ही चुका हूँ, समझ गए। चलिए आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। ये वाला टॉपिक हमारा GS paper number three defence and security के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर केवल एक ही स्लाइड में आपका काम खत्म हो जाएगा। ये जो स्लाइड है यहाँ पर बात हो रही है गगन शक्ति के बारे में। तो दस हज़ार पर्सनल यहाँ पर अभी इंडियन एयरफोर्स की एक्सरसाइज को ज्वाइन कर रहे हैं पोखरान में। ये एक्सरसाइज 10 अप्रैल तक चलने वाली है दोस्तों। लगभग दस हज़ार एयरफोर्स के जो यहाँ पे हमारे लोग हैं वो इस अभ्यास में पार्टिसिपेट करेंगे। कई सारे फाइटर प्लेन होने वाले हैं इसमें, तेजस, रफाल, सुखोई, उसके अलावा Jaguar, Globe Master, Chinook, Apache, Prachand, ये सब जो हमारे फाइटर जेट्स हैं दोस्तों इस अभ्यास में प्रेजेंट होंगे, जो कि अपनी ताकत दिखाएंगे इन पर्टिकुलर डेज के अंदर में। तो ये है अभ्यास गगन शक्ति। इंडियन एयरफोर्स अभी तक की सबसे बड़ी इस अभ्यास को कंडक्ट कर रहा है गगन शक्ति हमारे पोखरान फील्ड में। इस एक्सरसाइज में जैसा मैंने बोला सभी मेजर फाइटर एयरक्राफ्ट, हेलीकॉप्टर्स हमारे एयरफोर्स के, वो अपनी स्किल्स को डिमॉन्स्ट्रेट करेंगे, अपनी ताकत दर्शाएंगे इस अभ्यास के अंदर में। तो अभ्यास का नाम नाम ध्यान रखिएगा, कई बार जो नाम है वो डायरेक्टली आपसे पूछ लिए जाते हैं कि भैया बताओ ये अभ्यास मतलब किस चीज़ के लिए, कौन सी फोर्स का अभ्यास है, तो ध्यान रखिएगा इंडियन एयरफोर्स का है। क्लियर? आगे आता है नाउ दोस्तों, इसी के साथ में हम अपने लेक्चर को समाप्त करेंगे, क्योंकि आज ज़्यादा इंपॉर्टेंट आर्टिकल नहीं है, जो इंपॉर्टेंट थे, सुपर इंपॉर्टेंट थे, वो मैंने अलग से डिस्कस किए प्रॉपर डिटेल्स के साथ में। नाउ ये 2015 का प्रीलिम्स का क्वेश्चन था कि ये जो तीन बॉडीज़ दी गई हैं इनमें से भारत किसका मेंबर है, तो उसका सही उत्तर है option number B three only. केवल इंडिया ईस्ट एशिया समिट का मेंबर है, बाकी ये दोनों ऊपर वन एंड टू जो है वो आपके गलत ऑप्शन है। तो option number B three only is the correct answer. Now इसी के साथ में करते हैं लेक्चर को समाप्त और मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।